में इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप central bank of india में आप कैसे अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और सबसे खास बात यह है कि आप बिना ब्रांच जाए हुए आप बहुत ही आसानी से आप central bank of india में अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं। जैसे ही आपका अकाउंट ओपन होता है तो आपके घर के एड्रेस पर सात दिन के अंदर आपको एक वेलकम किट देखने को मिलता है। और इस अकाउंट से आप बहुत ही आसानी से यूपीआई बेस्ड ऐप यूज कर सकते हैं, जैसे कि गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, अमेजोन जैसी एप्लीकेशन। सो इस, इस वीडियो में हम आपको central bank of india में अकाउंट ओपन करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
सेंट्रल बैंक में अकाउंट ओपन करने के लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन करना होगा अपने फ़ोन या लैपटॉप में। इसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना होगा central bank of india. इसके बाद सेंट्रल बैंक का ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको नीचे आना होगा और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा account open through video KYC. तो सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा, जो आप अपना मोबाइल नंबर रखना चाहते हैं। इसके बाद नीचे में आपको एक छोटा सा बॉक्स देखने को मिलेगा, सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सबमिट, सिंपल आपको सबमिट पर करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इन टर्म एंड कंडीशन को आप पूरा रीड कर लेंगे। इसके बाद आपके रजिस्टर नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी यहाँ पर आपको डालना होगा। इसके बाद सबमिट ओटीपी पर आपको करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपको अपना कुछ बेसिक सी डिटेल्स डालना होगा, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना बेसिक्स डिटेल्स पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी डालना होगा। इसके बाद नीचे में आपको अपना आधार नंबर डालना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक छोटा सा बॉक्स देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गेट ओटीपी, तो सिंपल आपको गेट ओटीपी पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपके जो भी आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी यहाँ पर आपको डालना होगा। ओटीपी डालने के बाद आपको सबमिट ओटीपी पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना पेन नंबर डालना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक छोटा सा बॉक्स देखने को मिलेगा, सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वेरीफाई पेन, सिंपल आपको वेरीफाई पेन पर करना होगा क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेव, तो सिंपल आपको सेव पर करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपको अपना कुछ पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे डालना होगा, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो सिंपल आपको पर्सनल डिटेल्स पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना टाइटल यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपका नाम देखने को मिलेगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिलेशन विथ गार्जियन, तो सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा आप किसको गार्जियन रखना चाहते हैं, यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इसके बाद आपको अपना फादर या सपूस नेम यहाँ पे डालना होगा। अब इसके बाद आपको अपना फादर या सपूस नेम का लास्ट नेम यहाँ पर आपको डालना होगा। इसके बाद आपको अपना मदर नेम डालना होगा। अब इसके बाद आपको अपना मैरिटल स्टेटस यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। अगर आप मैरिड होंगे तो आप मैरिड सेलेक्ट करेंगे, अगर आप सिंगल होंगे तो आप अनमैरिड सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना होगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। इसके बाद आपको अपना जेंडर यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपको अपना पैलेस ऑफ बर्थ यहाँ पर टाइप करना होगा, यहाँ पर आपको टाइप करना होगा।
अब इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है क्या आप यहाँ पर टैक्स पे करते हैं, तो अगर आप टैक्स पे करते होंगे तो आप यस पर सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर आप नहीं करते हैं तो आप नो पर सेलेक्ट करेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर आपको अपना अब इसके बाद यहाँ पर आपको अपना कंट्री ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि इंडिया। अब इसके बाद आपको सिंपल सेव पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना एड्रेस डिटेल्स यहाँ पर डालना होगा। एड्रेस डिटेल्स डालने के लिए सिंपल आपको एड्रेस डिटेल्स पर करना होगा क्लिक। अब इसके बाद यहाँ पर आपका जो भी एड्रेस है आपको अपना एड्रेस डिटेल्स डालना होगा। इसके बाद आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद सिटी आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपका जो भी पिन कोड है आपको अपना पिन कोड यहाँ पर डालना होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा परमानेंट एड्रेस। तो अगर आप सेम अपना एड्रेस परमानेंट रखना चाहते हैं तो नीचे में आपको एक छोटा सा बॉक्स देखने को मिलेगा। सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद सिंपल आपको सेव पर कर देना होगा क्लिक। अब इसके बाद यहाँ पर आपको अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डालना होगा। यहाँ पर आपको रिलीजन ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा आप जो भी रिलीजन से होंगे, जैसे कि हिंदू हम सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद नीचे में आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना होगा।
अब इसके बाद आपको अपना ऑक्यूपेशन यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, यानी कि आप क्या करते हैं यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लाइन ऑफ बिजनेस, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं आप क्या करते हैं। अब इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एम्प्लॉयड, तो आप जिसमें काम करते हैं यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपको अपना एजुकेशन यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, यानी कि आप कहाँ तक पढ़ाई किए हैं। इसके बाद आपको अपना एनुअल इनकम यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, आपका जो भी एनुअल इनकम होगा यहाँ पर आपको अपना एनुअल इनकम यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सोर्स ऑफ इनकम, तो आपका जहाँ से भी इनकम होता है यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा से करंट एड्रेस इन ईयर्स, यहाँ पर आपको टाइप करना होगा। इसके बाद आपको अपना प्रीवियस एड्रेस यहाँ पे टाइप करना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इनकम, तो यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नेटवर्थ, तो आपका जितना भी नेटवर्थ इनकम है यहाँ पर आपको अपना इनकम यहाँ पे टाइप करना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा mode of receipt of fund, तो आपका पैसा किस तरह से आता है यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आईटी पैड ड्यूरेशन, तो यहाँ पर आप नोट एप्लीट, तो यहाँ पर आप नोट एप्लीएट पर कर सकते हैं क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्रेडिट एक्सपायर्ड पर ईयर, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पॉलिटिकल एक्सप्लोसेड, तो यहाँ पर आप नो कर सकते हैं। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेव, तो सिंपल आपको सेव पर करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपको अपना नॉमिनी डिटेल्स यहाँ पे टाइप करना होगा। इसके बाद आपको अपना प्रोवाइड नॉमिनी डिटेल्स यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। अगर आप किसी को नॉमिनी में रखना चाहते हैं तो आप यस कर सकते हैं। इसके बाद आप जिनको नॉमिनी में रखना चाहते हैं उनका यहाँ पर आपको नाम डालना होगा। इसके बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिलेशनशिप, तो आपको अपना रिलेशनशिप यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद नॉमिनी का जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे टाइप करना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कॉन्टैक्ट नंबर, तो यहाँ पर आपको नॉमिनी का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे टाइप करना होगा।
अब इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा माइनर, तो आप जिनको नॉमिनी में रखे हैं अगर वो माइनर हैं तो आप यस कर सकते हैं। अब इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सबमिट फॉर्म, तो सिंपल आपको सबमिट फॉर्म पर करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपको अपना वीडियो केवाईसी करना होगा। वीडियो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टार्ट, तो सिंपल आपको स्टार्ट पर करना होगा क्लिक। अगर आप बाद में वीडियो केवाईसी करना चाहते हैं तो नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा शेड्यूल लेटर, तो सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना डेट यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, आप कितने कब वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना चाहते हैं। इसके बाद आपको अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना होगा। वीडियो केवाईसी आप जैसे ही कंप्लीट करते हैं तो सात दिन के अंदर आपके एड्रेस पर आपको वेलकम किट देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह आप बहुत ही आसानी से बिना बैंक जाए हुए आप central bank of india में आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं किसी और ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।